आज पूरे देश में बड़े ही धूमधाम से राम नौमी का पर्व मनाया जा रहा है इसको लेकर हर व्यक्ति के अंदर उस्सा नजर आ रहा है जगा जगा शुभा यातरा के सांस सांत विभिन्द तरह के धर्मिक आयोजन किये जा रहे हैं इस बार ये तेवहार रिता यूग की तरह ही तिथी और नक्षत्र के संयोग में मनेगा श्री राम का जन्म दोपहर में हुआ था इसलिए राम नौमी की पूजा दिन में ही होती है इसके लिए दिन में दो शुब मुहरत रहेंगे इस दिन नौ योग भी बनेंगे जिससे पूजा और खरिदारी के लिए दिन शुब रहेगा नमस्कार आप देखने हैं स्वर्मे टाइम्स का विशेश मैं हूँ अंकर शुकल अगस्त सहिता और वालमी की रमायन के नुसार श्री राम का जन्म चैत्र महिने की शुकल पक्ष की नौमी तिथी और पुनरवसू नक्षत्र में हुआ था ऐसा ही सयोग इस बार 30 मार्च गुरुवार को बन रहा है इस त्योहार की ग्रह स्तिती के बारे में पूरी के जोतिशाचारी डॉक्टर गनेश मिश्र और अयोध्या के जोतिशाचारी अंकिश शाष्त्री कहते हैं किस दिन तिथी वार, नक्षत्र और ग्रहों से नौशुभ योग रहेंगे पिछले 700 सालों में ऐसा सा योग नहीं बना है चलिए अब जान लेते हैं राम नौमी के पौराणी के तिहास के बारे में वालमी की रमायाट के मुताबिक, राजा दशरत जब बहुत बूढे हो गए तो संतान ना होने के कारण चिंतित रहने लगे ब्रामणों ने उन्हें कुत्रका मेश्टी यग की सलाह दी महर्शी वशिष्ट के कहने पर दशरत ने रिशी श्रिंग को इस यग के लिए बुलाया यग पूरा होने के बाद अगनी देव प्रकट हुए उन्होंने खीर से भरा सोने का घड़ा दशरत को दिया और रानियों को खीर खिलाने को कहा एक साल बाद चैत्र शुक्ल नाओमी पर पुनरवसु नकषत्र में माता कौशलिया ने श्री राम को जन्म दिया फुशनकशत्र में माता कैकैini भरत और माता सुमित्रा ने जुडवा बच्चे लक्षमन और शत्रुगन हुए और अब बात करते हैं राम नगरी अयोध्या में राम लला की जन्मों सौकी तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जन्म भूमी दर्बार सहित पूरे मंदिर को 50 कुंटल फूलों से सजाया गया है इसमें हरी पतियां असम उरिशा से मंगाई गई हैं गेंदा फुल कोलकतार जबकि और्किट कनाडा से मंगाई गए हैं सिर्फ जन्म हुवी नहीं बलकि कनक भवन श्री राम वल्भा कुंज मंदिर लक्षमन खिला और हनुमत निवास समिट करीब 10,000 मंदिरों में प्रभु के जन्म के साथ ही मंगल गीत गूंजने लगे अब बात करें 36 गड़की तो यहां राम नौमी पूरे हर्शुलास और भक्ति भावस से मनाई जा रही है प्रदेश के अलग-अलग जिलों के मंदिरों में विशेश पूजा पाठ और भंडारे कायोजन किया गया है राजधानी रायपूर में भी श्राम सीता के मंदिरों में पूजा अर्चना के बाद भंडारा कराया जा रहा है और आईए अब देखते हैं इस पर हमारी खास रिपो आप सभी को राम नम्मी की हार्दिक शुपकाम नाएं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज राम नला का जन्म दिवस है जिसे पूरे देश में बहुत ही हशोलाज के साथ मनाया जा रहा है हम आपको ले चलते हैं 36 गड़की राजधानी रायपूर के श्री राम मंदिर में जब देख सकते हैं कि हहां पर सुबहीं भक्टो काता अदा लगा हुआ है अब आप इतनी रौनक देख रहे न तो लग रह रहे कि आयूद्या में जो राम मंदिर बनने जा रहा है though यह करने आए बहुत मतलब बहुत सुन्दर तरीके से राम जी के मंदिर को सजाया गया है अधुद्ध चबार चबी जो कहते हैं न वह है और अत्हावीड आज हमने महाराश्री राम का राज्यों विशेख किया जल विशेख किया करूब 11 बजे से कारेकरम चाहलिए 12 बजे भाव जैसा कि आप सभी ने देखा कि राम नम्मी का उक्सा लोगों में किस प्रकार बना हुआ है दूर दूर से लोग यहां दर्शन के लिए आए हैं और साथ ही आज शाम श्री राम मंदिर में मैथी ठाकुर द्वारा संध्या भजन का आयोजन भी किया गया है इसे के साथ आप दिनेश राहों के साथ मैं लक्षिका स्वर्माइ टाइम से